Hello everyone, this is Siddharth Patel. Welcome to Magnet Brains. 17 जुलाई के Editorial Analysis में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के एडिटोरियल्स बहुत सारे रिपीटेड हैं जो हम देखते आए हैं, चाहे वो यूपी का पॉपुलेशन वाला हो, चाहे वो सिडिशन से रिलेटेड हो, बहुत सारे एडिटोरियल रिपीटेड हैं, लेकिन तो भी हम उन पे थोड़ी-थोड़ी बातें करेंगे, कुछ नया पर्सपेक्टिव है तो वो, नहीं तो एक तरीके से आपका रिवीजन हो जाएगा। लेकिन आज का जो सबसे इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है वो है India's need a renowned health care system, renewed health care system. ठीक है, ये इंडिया के हेल्थ केयर सिस्टम पे है कि कैसे कोविड नाइनटीन पैंडमिक ने हमारे हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर या हेल्थ केयर सिस्टम पे एक तरीके से बहुत बड़ा इफेक्ट डाला है और इंडिया की क्या अप्रोच रहना चाहिए आगे आने वाले समय में। तो इसके ऊपर ये आर्टिकल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार इसे देखते हैं, बहुत अच्छे व्यू पॉइंट्स दिए गए हैं इसमें, तो उसे समझ लेते हैं। The new health minister needs to focus on the core lesson from the pandemic and rebuild trust in public health. India has a new health minister after recent cabinet reshuffle. So what does the new health minister need to learn from the previous experience and what un-, unfinished task needs to be taken forward? अब यहाँ पे बेसिकली स्टार्टिंग उन्होंने राइटर ने ऐसी की एडिटोरियल की कि जो इंडिया के न्यू हेल्थ मिनिस्टर हैं उनके सामने कुछ कुछ दूसरे चैलेंजेस हैं। चैलेंजेस इन द सेंस कि जो पुराने हेल्थ मिनिस्टर जो काम नहीं कर पाए थे उनको उस काम को आगे लेके जाना है, और जो पुरानी पॉलिसीज में जो फ्लॉज थे उनको उसे भी ठीक करना है, प्लस अपना एक नया विजन रखना है। तो न्यू हेल्थ मिनिस्टर के सामने एक बहुत बड़ा एक चैलेंज हमें देखने को मिल रहा है। टू स्टेट्स एंड कंपैरिजन। अब यहाँ पे एक पूरा जो हेल्थ केयर सिस्टम है उसको कोविड नाइनटीन को सेंटर में रखते हुए और हेल्थ केयर सिस्टम को सेंटर में रखते हुए केरला एंड महाराष्ट्र में अच्छे से कंपैरिजन किया गया है कि यहाँ पे हेल्थ केयर सिस्टम कैसा था कोविड नाइनटीन के दौरान। For any population, the availability of functional healthcare system is literally a question of life and death. Life and death. अब पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम मतलब है जो सरकारी हॉस्पिटल्स होते हैं, जो government owned health care system है, उनकी बात की गई है। ठीक है। This is evident by comparing two states which is currently have the highest number of COVID-19 cases in India, that is Maharashtra and Kerala. अब वो बताते हैं कि अगर हम महाराष्ट्र और केरला को देखें तो यहाँ का जो gross, gross state domestic product वगैरह देखें तो वो लगभग लगभग इक्वल है। ठीक है, डेवलपमेंट में लगभग लगभग इक्वल है। लेकिन हम देखते हैं कि क्या होता है केरला में जो फर्टिलिटी रेट है, ठीक है, केरला में जो लोग कोविड से मरे हैं, जिनकी डेथ हुई है, वो है 0.48%। मतलब जितने भी टोटल केसेस मिले हैं केरला में उसके सिर्फ 0.48% लोगों की डेथ हुई है। बट सेम अगर हम महाराष्ट्र में देखें तो महाराष्ट्र में 2.04% की डेथ हुई है। जितने भी केसेस आए उसके 2.04% की डेथ हुई है। अब इसका कुछ ना कुछ रीजन होगा। रीजन ये है कि केरला का जो हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो पब्लिक हेल्थ सिस्टम है, वो बहुत ज्यादा बहुत ज़्यादा अच्छा है। केरला में बहुत अच्छा डेवलपमेंट है, वहाँ पे पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम बहुत ज़्यादा अच्छा है और सरकार बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करती है उस जो सरकारी अस्पताल है उनका इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक करने में, चाहे डॉक्टर की अवेलेबिलिटी हो, इन सारी चीज़ों में केरला में बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। और महाराष्ट्र में हम देखते हैं तो महाराष्ट्र में सरकार इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देती है, प्लस जो महाराष्ट्र में जो है वो प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम बहुत ज़्यादा है। अगर आप मुंबई वगैरह में चले जाओ तो आपको बहुत बड़े-बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स वहाँ पे दिखते हैं ना। हम लोग रोड पे निकलते तो हर थोड़ी-थोड़ी दूरी में बहुत ज़्यादा एक हमें हॉस्पिटल देखने को मिलता है। तो महाराष्ट्र में हम देखते हैं कि महाराष्ट्र में प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम बहुत सही है, लेकिन केरला में पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम बहुत बहुत ज़्यादा सही है। A major reason for such critical divergence is likely, is likely to be huge differences in the effectiveness of public health system. Kerala has per capita two and a half times more, more government doctors and equally higher proportion of government hospital beds when compared to Maharashtra, while allocating per capita every one and a half time higher funds on public, on public health every year. ठीक है, तो महाराष्ट्र से 2 पॉइंट ज्यादा, 2.5, ठीक है, महाराष्ट्र से 2.5 ज्यादा डॉक्टर हैं पर पर्सन पे। कहाँ पे? अगर हम महाराष्ट्र से अगर हम कंपेयर करें केरला में, तो केरला में 2.5 ज़्यादा, 2.5% डॉक्टर ज़्यादा हैं, ठीक है, और ये लोग फंड्स भी ज़्यादा एलोकेट करते हैं। Despite Maharashtra having large private health care system, health care system, its weak public health system has provided to be a critical deficiency. अब यहाँ पे यही बताया गया है कि महाराष्ट्र में जो है वो प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम बहुत ज़्यादा सही है, लेकिन पब्लिक नहीं है। तो हम लोग पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम पे इतना ज़्यादा फोकस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जो गरीब इंसान है, जो हम लोग माइग्रेंट वर्कर वाला ही देखते हैं, वो क्या प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम में जा सकते हैं? वो प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम में नहीं जा सकते ना, उनके पास इतने रुपए हैं। अगर हम प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम का बिल देखें तो कितना अच्छा बिल आ रहा था, और इवन कोविड नाइन्टीन के टाइम पे तो ये लोग साफ साफ लूट मची हुई थी, दो दो तीन तीन लाख रुपए एक एक हफ्ते का बिल आ जाता था, है ना, और इतने महंगे महंगे इंजेक्शन, इतनी महंगी महंगी दवाइयाँ। तो प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम होने से सिर्फ रिच या एलाइड क्लास ही वहां पे जाके ट्रीटमेंट ले सकते हैं, लेकिन पब्लिक अच्छा होता है तो सभी वर्ग के, सोसाइटी में सभी वर्ग के इंसान वहां पे जाके अपना इलाज ले सकते हैं। स्पेशली जो पुअर सेक्शन है जिस पे सबसे ज्यादा इसका इंपैक्ट पड़ा है, वो जा, वो जा, वहां जाके अपना इलाज ले सकता है, क्योंकि जो अमीर है जिसके पास पैसा है वो तो ऑलरेडी प्राइवेट में चले जाएगा, ऑलरेडी वो तो बेड का भी इंतजाम कर लेगा, ऑक्सीजन का भी इंतजाम कर लेगा। जो प्रॉब्लम होती है वो मिडिल क्लास फैमिली को होती है या फिर जो गरीब वर्ग से होते हैं, ठीक है, जो पावर्टी लाइन के बिलो होते हैं। In contrast, robust government healthcare services in Kerala have translated have Translated into a more effective outreach, timely testing, early case detection, early case detection, more rational treatment of COVID patients, which altogether reduce fertility rates. Existing evidence from COVID-19 pandemic provides a clear message. A neglect of public healthcare system can mean a large scale avoidable losses of lives. Hence, public healthcare system must be upgraded rapidly, massively as a topmost priority. तो यहाँ पे हमें ये बताया गया है कि केरला में क्या हुआ था, अर्ली टेस्टिंग कर ली थी, ठीक है, अर्ली केसेस का डिटेक्शन, टेस्टिंग, फिर उनको क्वारंटाइन करना, और ऊपर से पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम बहुत सही था, तो इसलिए वहाँ पे चीज़ें बहुत ज़्यादा सही रही, लेकिन महाराष्ट्र में नहीं रही। और सेम हम इसे इंडिया में इंप्लीमेंट कर दें कि केरला में केसेस तो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, इवन आज भी केरला में केसेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, लेकिन वहाँ पे डेथ कम हो रही है, all due to their public health care system. और वहाँ की आज तक की जितनी भी सरकारें रही हैं उन सभी ने पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम पे बहुत ज़्यादा फोकस किया है, पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम पे बहुत ज़्यादा रुपए खर्च किए हैं। Focus on public health care system. अब यहाँ पे कुछ कुछ चीजें बताई गई हैं, वो सरकार का थोड़ा सा क्रिटिसिज्म भी है, वो भी देखते हैं। Talking about priorities, if 20,000 crore और near by about allocated for central vista project were to be utilized instead to set up oxygen plant over two third over Two-thirds of over 25 government hospitals across India could acquire their own oxygen sources, thus helping to save the life of lakhs of COVID-19 and no, and non-COVID-19 patients. अब यहाँ पे एक तरीके से जो राइटर हैं, एडिटोरियल के राइटर है, वो सरकार को क्रिटिसाइज करते हुए क्या 20,000 करोड़ जो रुपए हैं वो आप किस पे खर्च कर रहे हो, वो आप खर्च कर रहे हो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट पे, नई पार्लियामेंट और ये सब बनाने पे खर्च कर रहे हो। यही अगर आप हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च करते तो शायद देश में आज 25,000 जो अस्पताल हैं उनका, 25,000 जो सरकारी अस्पताल हैं उनका अपना ऑक्सीजन का सोर्स होता। अगर आप वहां पे खर्च करते तो आज उनके पास अपना खुद का ऑक्सीजन का सोर्स होता और पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम में बहुत ज़्यादा एक तरीके से हमें क्या देखने को मिलता, बहुत ज़्यादा सुधार देखने को मिलता। और ये सारी चीज़ें सिर्फ कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड नहीं है, नॉन कोविड नाइन्टीन पेशेंट के लिए भी बोला गया है, क्योंकि एक चीज़ पे जिस पे हम फोकस नहीं करते हैं, हम सिर्फ और सिर्फ कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन कितनी बात कर रहे हैं कि हमने ये नहीं देखा था कि जब सेकेंड वेव एकदम अपने पीक पे थी, अप्रैल मई के दौरान हम देखते हैं जब ये एकदम अपने पीक पे थी, तब जो दूसरे जो पेशेंट्स थे जिनके ऑपरेशन रुके थे, चाहे वो कैंसर का हो, किसी को दांत में तकलीफ है तो वो नहीं जा पा रहा था इस कोविड के कारण, दूसरे जो पेशेंट्स थे उनकी क्या हालत हो गई थी, क्योंकि उन पे हम बात ही नहीं कर रहे थे। सारे हॉस्पिटल्स को कोविड सेंटर में लगा दिया था, जो डॉक्टर्स थे उनको कोविड सेंटर्स में लगा दिया था, ठीक है। तो एक जो दूसरा एक हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर कोई बात ही नहीं करता है, और उस टाइम पे वहाँ जो लॉसेज हुए हैं उस एरिया में भी लॉसेज हुए होंगे, लेकिन उनकी हमने गिनती की ही नहीं है आज तक। तो एक ये भी एक सिनेरियो है। A larger program which require the immediate attention of the health minister is the National Health Mission. Since 2017-18, the union government allocation for National Health Mission have declined in real terms, resulting in inadequate support to state for core activities such as immunization, while systematic gap affect the delivery of COVID-19 vaccines. अब नेशनल हेल्थ मिशन पे सरकार को ध्यान देना चाहिए। अपने नेशनल हेल्थ मिशन सेटअप तो कर दिया, लेकिन हम देखते हैं कि आप उनके फंड्स दिन ब दिन कम करते जा रहे हो। प्लस अभी हम एक जो चैलेंज है, चाहे वो वैक्सीनेशन का हो, चाहे जो दूसरे भी और भी हम जो बात करते हैं ना, और भी बहुत सारे टीके वगैरह लगने रहते हैं। सिर्फ अभी तो ये कोविड नाइन्टीन की हम बात करें, लेकिन ओवरऑल एक जनरल पर्सपेक्टिव से भी बात करें तो उस बारे में बात हो ही नहीं रही है। ठीक है, तो सरकार को नेशनल हेल्थ मिशन पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। अब यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, Although urban people across India have experienced major shortage of public health care service during COVID-19, the condition of National Urban Health Mission, National Urban Health Mission remains pathetic. This year, central allocation for National Health Mission is 1000 crore, which amounts to less than two, 2 rupees per month per urban India. इस बार जो सरकार ने नेशनल हेल्थ मिशन में, नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन में 1000 करोड़ का एलोकेशन किया। अगर हम इस 1000 करोड़ का अगर हम बाइफर्केट करें तो जितने भी अर्बन एरियाज में जो लोग रह रहे हैं, मुंबई, दिल्ली, बेंगलोर, भोपाल, इंदौर, यहाँ पे हम देखते हैं तो पर पर्सन पर सिटीजन सरकार सिर्फ 2 रुपये खर्च कर रही है हर महीने के, हर महीने के सिर्फ 2 रुपये खर्च कर रही है अपने सरकार अपने सिटीजन्स पे। तो ये हालत है इंडिया के हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर की। The situation must change and so as recommended by the parliamentary standing committee. अब पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने भी बोला है कि भैया सिचुएशन बदलनी चाहिए और सरकार को 1.6 लाख करोड़ रुपए खर्च करने होंगे पब्लिक, पब्लिक हेल्थ पे, ठीक है, नहीं तो सिचुएशन बिगड़ती जाएगी। नाउ प्राइवेट सेक्टर रेगुलेशन। अब जो यहाँ पे एक दूसरी जो चीज हम देखते हैं, एक तो आपको मैंने अभी ये पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम वाला बताया। अब जो यहाँ पे हम जो दूसरी चीज जो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमें प्राइवेट सेक्टर को सरकार को रेगुलेट करने की जरूरत है। क्यों जरूरत है? क्योंकि हम देखते हैं कि प्राइवेट सेक्टर ने किस तरीके से लूटा है। अब आप बोलेंगे कि सर देखो प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम को रेगुलेट किया तो, तो रेगुलेट सिर्फ सरकार ने किया कि आप टेस्टिंग सिर्फ 900 रुपए की करोगे, जो आरटीपीसीआर टेस्ट होगा वो 700 रुपए का होगा, किसी स्टेट में 850, किसी में 900। ये सिर्फ सरकार ने रेगुलेट किया। इसके अलावा सरकार ने क्या रेगुलेट किया, जो, जो वीकली जो बिल बन रहे थे लाइक 1 लाख 3 लाख पर वीक जो लार्ज प्राइवेट हॉस्पिटल्स में बिल बन रहे थे उनका क्या। और जब किसी अपने वाले की जान एकदम खतरे में होता है ना, तब इंसान फिर कितने भी रुपए हो चाहे कितना भी वो कर्जा कर ले, लेकिन वो कोशिश पूरी करता है और उसके बावजूद भी कोई चांसेस नहीं होते कि वो बच जाता है, क्योंकि हॉस्पिटल्स में रेमडेसिविर इंजेक्शंस बहुत ज़्यादा लग रहे थे, और जबकि यहाँ पे बोला भी गया था कि इससे कोई कोविड नाइन्टीन की डेथ में और कुछ फर्क नहीं पड़ेगा और बहुत ज़्यादा कोई सीरियस हो उसी को लगाना है, लेकिन तो भी जानबूझ करके तीस तीस चालीस चालीस हज़ार के इंजेक्शंस लगाना और ये सारी चीज़ें प्राइवेट सेक्टर कर रहा था। तो यहाँ पे गवर्नमेंट को या फिर हम कह सकते हैं कि जो नए हेल्थ मिनिस्टर हैं उनके सामने ये चैलेंज है कि उनको प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम को रेगुलेट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, नहीं तो ये लोग सिर्फ अपॉर्चुनिटी देखते हैं कि आज मौका मिला है, आज रुपये कमाना है तो अच्छे रुपये कमा ही लेते हैं, तब ये नहीं देखते कि सामने वाले की जान गई है। तो यहाँ पे सरकार का जो सबसे बड़ा रोल है, सरकार का रोल ये है कि वो इस प्राइवेट हेल्थ केयर सिस्टम को रेगुलेट करे। ठीक है। नाउ नीति आयोग क्या क्या कहना है, a logical corollary of the first two lesson in that health care services should be should not be further privatise. अब अब तक हमने जितना भी देखा, अब तक जितना भी हमारा डिस्कशन हुआ, उन सबसे हमें ये समझ में आया कि हमें और ज़्यादा चीज़ें प्राइवेटाइज नहीं करनी चाहिए, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर ऑलरेडी इंडिया में बहुत sufficient amount of private sector है। आप खुद देखते हो कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स कितने सारे, तो एक सफिशिएंट अमाउंट प्राइवेट सेक्टर है कि नहीं है? बिल्कुल है। हम देख रहे हैं कि हमें गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स पे ध्यान देना है ताकि जो सर्विसेज है वो और बेटर प्रोवाइडेड हो, और प्राइवेट हॉस्पिटल्स कितनी ज़्यादा लूट मचा रहे हैं। तो इनसे हम कंक्लूजन निकाल रहे हैं कि अभी हमें प्राइवेट सेक्टर की ज़रूरत नहीं है। लेकिन नीति आयोग ने एक रिपोर्ट रिसेंटली पब्लिश की है, उसमें लिखा है investment opportunities in India's health care system. ये नीति आयोग ने ये रिपोर्ट पब्लिश किया और इसमें इन्होंने बात की है कि इंडिया में और ज़्यादा प्राइवेटाइज किया जाएगा हेल्थ केयर सिस्टम को, क्योंकि इंडिया में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है। टीयर टू, टीयर, टीयर थ्री सिटीज़ में और ज़्यादा हम लोग प्राइवेट हॉस्पिटल्स को इनकरेज करेंगे। तो यहाँ पे नीति आयोग ऐसा बोल रहा है और साथ-साथ में हमने चीज़ें देखा है कि प्राइवेटाइज करने से कितनी ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे ख़राब हो रही है। ऊपर से जो प्राइवेट सेक्टर है आप उसको रेगुलेट करो। वो नीति आयोग इंडिया को वर्ल्ड में बेस्ट, एक हम देखा जाए तो हेल्थ केयर सिस्टम को बेस्ट प्राइवेटाइज सिस्टम बनाना चाहता है, लेकिन ऑलरेडी इंडिया में है। यूएसए को देखो, यूएसए इंडिया सिर्फ कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जहां पे हेल्थ केयर सिस्टम में प्राइवेट सेक्टर का इतना बड़ा रोल हो। हर जगह प्राइवेट सेक्टर है, लेकिन इतना बड़ा रोल इंडिया में, यूएस में सिर्फ कुछ ही कंट्रीज में है। और आप जित और आप उसको और करना चाह रहे हो, सरकारी अस्पतालों को भी प्राइवेट में कन्वर्ट कर दोगे। हमें और सरकारी अस्पतालों की जरूरत है, हमें जो प्राइवेट सेक्टर ऑलरेडी काम कर रहा है उसके रेगुलेट करने की जरूरत है, ना कि इसको और प्राइवेटाइज करने की जरूरत है। ठीक है। Published in the midst of widespread experience of large scale overcharging and irrational care by private provider, ये वही सारी चीजें। Instead, the document celebrate the COVID-19 epidemic as a prime business opportunity to be exploited, stating in the hospital segment. इन्होंने कोविड नाइनटीन पेंडेमिक को इस रिपोर्ट ने, मतलब इससे राइटर एक कंक्लूजन निकाल रहे हैं कि कोविड नाइनटीन पेंडेमिक को तो आप एक अपॉर्चुनिटी देख रहे हो कि कैसे प्राइवेट सेक्टर को बुलाएं और उससे बोले कि आओ भैया इन्वेस्ट कर दो तुम तो यहाँ पे। हम हम ये एक बहुत बड़ी क्राइसिस है और हम इसमें एक अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं कि इसमें यार ऐसे ऐसे इन्वेस्टमेंट हो सकता है। तो इसका कंक्लूजन हम एक ही निकाल सकते हैं कि सरकार को बहुत अच्छे से ध्यान देना चाहिए। जो अपकमिंग वैक्सीनेशन पॉलिसी है और जो हम वैक्सीनेशन हेजिटेंसी देखते हैं, लोग वैक्सीन्स नहीं लगवा रहे हैं, मन में बहुत ज़्यादा डर है, उन सारी चीज़ों में गवर्नमेंट एक, एक प्रोएक्टिव रोल प्ले कर सकती है, प्राइवेट सेक्टर नहीं कर सकता है। और गवर्नमेंट को एक अच्छी स्ट्रैटेजी बनानी होगी, गवर्नमेंट को वैक्सीन की भी अच्छी पॉलिसी बनानी होगी, गवर्नमेंट को हेल्थ केयर सिस्टम को रेगुलेट करने की भी अच्छी पॉलिसी बनानी होगी। साथ साथ में हमें कोविड नाइन्टीन से हट के जो दूसरी बीमारी है उस पर भी बात करना होगा, क्योंकि उनको भी जो बीमारी है वो भी बहुत ज़्यादा सीरियस है। क्लियर है? I hope ये वाला आर्टिकल आपको समझ में आ गया होगा। ये वाला आर्टिकल सबसे इंपॉर्टेंट था और सबसे इंटरेस्टिंग भी था, बहुत सारी उसमें नई नई फाइंडिंग्स मिली थी जिनको हम अपने आंसर्स में भी यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं an irrational draft population control bill that must go. अब पॉपुलेशन डेमोग्राफिक डिविडेंड पे इतनी हमने बातें कर ली और इतने सारे डेटा है हमारे पास में कि इस चीज़ में कुछ नया है ही नहीं। जैसे इस वाले एडिटोरियल में बस ये बताया गया है कि international conference on population and development 1994 का, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि यहाँ पे क्या बात हुई थी कि हम लोग पॉपुलेशन कंट्रोल ऐसे कोई नॉर्म्स लेके नहीं आएंगे, हम लोग क्या करेंगे कि जो सोशल फैक्टर्स है, एजुकेशन, हेल्थ, वहां पे इंप्रूव करेंगे। जो रिप्रोडक्शन है, राइट टू रिप्रोडक्शन है, वो महिला का राइट है, उसे कितने बच्चे पैदा करना है वो जानती है, कोई बाहर वाला आके नहीं बताएगा। मतलब एक तरीके से सरकार हमारे पे इम्पोज नहीं करेगी। तो यही वाली बातें हैं। Then sign of stabilization में भी मैंने बताया था कि अभी हम देख रहे हैं तो इंडिया की पॉपुलेशन अभी थोड़ी स्टेबल है, मतलब ऐसा उस ग्रोथ से नहीं बढ़ी जिस ग्रोथ से पहले बढ़ रही थी। ऑल्दो पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है लेकिन अभी उस ग्रोथ से नहीं बढ़ रही है। Then issue of child sex ratio, इसमें वही वाली बात है कि अगर आप दो बच्चे की पॉलिसी ले आओगे तो यहाँ पे बस यही होगा कि माँ बाप देख लेंगे कि लड़की पैदा होने वाली है तो उसका अबॉर्शन पहले से ही करवा दिया जाएगा, या फिर जो आ, अगर लड़की पैदा हो गई तो उसे मार दिया जाएगा। ये सारी सिचुएशन होगी और इसका हम चाइना वगैरह इन सबसे भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। Then a wrong path to follow, इसमें भी वही बात है कि ये गलत पाथ है, ऐसा फॉलो नहीं करना चाहिए। हमें social indicators, education, health care system, इन पे ध्यान देना चाहिए, महिलाओं की पढ़ाई पे ध्यान देना चाहिए, तो ऑटोमेटिकली चीज़ें अपने आप हो जाएगी। क्लियर है? इसका मैंने आपको एक समरी दे दी इस आर्टिकल में क्या था, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग बहुत ज़्यादा डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, नाउ एन ओवरड्यू रिव्यू. अब इसमें बेसिकली जो सिडिशन है, सिडिशन लॉ के बारे में बात की गई है। सिडिशन के बारे में भी हम लोग ऑलरेडी बहुत बात कर चुके हैं और एक वीडियो भी है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप उसे देख सकते हैं सिडिशन लॉ करके magnet brains UPSC चैनल पे ही। ठीक है, अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट से बस यही बात है कि सेक्शन 124 ए जो है सु-, सुप्रीम कोर्ट अब ये बोल रहा है, जो चीफ जस्टिस हैं, ठीक है, चीफ जस्टिस बोल रहे हैं कि अब आज़ादी के 75 साल बाद भी हमें इस लॉ की क्या ज़रूरत पड़ गई है। ये लॉ जब अंग्रेज़ लोग लेके आए थे इंडिया में, तब उनका बेसिक पर्पस ये था कि जो हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, जो आज़ादी की मांग कर रहे थे, उनके खिलाफ ये लोग सेडिशन लॉ मतलब देशद्रोह का आरोप लगाते थे अंग्रेज़ और इन्हें जेल में बंद कर देते थे, ठीक है। लेकिन आज के टाइम में सरकार को इसकी क्या ज़रूरत है? आज हम आज़ादी के 75 साल बाद सरकार को इस चीज़ पे विचार करना चाहिए, सोचना चाहिए, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा मिसयूज़ हो रहा है। जब 1962 में इसका जब जजमेंट हुआ था, तो 1962 के जजमेंट में क्या बोला था सुप्रीम कोर्ट ने, तब, तब ऐसा बोला गया था कि हाँ ठीक है भैया ये लॉ रहेगा। तब सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि आप इसको, आपको इसको नैरोली इंटरप्रेट करना है, कोई बहुत मतलब कोई हेटरेट फैला रहा है तो भी तो ही आप इसे यूज करेंगे, या कोई जानबूझ के कोई चुनी हुई सरकार को गिराने की कोशिश कर रहा है तब आप इसका यूज करेंगे। तो आपको बहुत नैरोली इंटरप्रेट करना है। लेकिन आज के टाइम में जो सरकार है, जो पुलिस है, वो इसका बहुत हम देखते हैं तो वो एक बहुत बड़ा, एक बहुत ज़्यादा एक लिबरल व्यू, बहुत एक बड़ा डोमेन लेके इस लॉ को यूज़ करते हैं। और केंद्र सरकार ही नहीं, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो, चाहे पुरानी सरकार हो, चाहे अभी की सरकार हो, ठीक है, पुरानी सरकार भी कोई दूध की धुली नहीं होती, सार, सारी सरकारें वो एक जैसी ही होती हैं, ठीक है, सबको सब अपने अपने पॉलिटिकल गेन्स देखते हैं। तो अभी भी सरकार, पहले वाली भी सरकार अपने हिसाब से, किसी ने भी सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाई तो उसको सेडिशन के तहत उसको अंदर कर देते थे। सेडिशन मतलब आप एक एंटी नेशनल हो, आप देशद्रोही हो। फिर यहाँ पे एक बहुत अच्छा स्टेटमेंट दिया गया था, in democracy there is no single song books which sets the mark for patriotism. अब बेसिकली देखो इसका मतलब क्या है, स्टेटमेंट ठीक है, इसका इसका मतलब ये है कि देखो डेमोक्रेसी में सबके अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं ना, सबके अलग-अलग ओपिनियन होते हैं। कुछ सिंगल सॉन्ग बुक मतलब कोई सिंगल ऐसा नहीं है कि हमें यही, मतलब अगर सरकार बोल दे कि ये चीज़ अच्छी है तो हम नहीं बोल सकते कि यही चीज़ अच्छी है। सरकार को ये ओपिनियन भी लेके चलना होगा कि कोई इंसान बोलेगा कि ये चीज़ गलत है। तो सबके लिए एक जैसी चीज़ें नहीं होती। Democracy is all about pluralism, diversity, ठीक है, डेमोक्रेसी डाइवर्सिटी को दर्शाती है, अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू को दर्शाती है, तो आप एक चीज किसी पे नहीं थोप सकते। तो देखा जाएगा, इस पे बहुत लंबी एक डिबेट चल रही है सेडिशन की, ऑल्दो मैंने इसे कवर कर दिया है, लेकिन मे बी अब इस सेडिशन में बहुत सारे चेंजेस लेके आया जाए। इवन 2016 में पार्लियामेंट में सरकार ने खुद बोला है कि सेडिशन जो वर्ड है वो बहुत बड़ा है, वो बहुत वाइड है, उसकी बहुत सारी डेफिनेशन हो सकती है, उसकी कुछ लिमिट होना चाहिए। इनफैक्ट लॉ कमीशन ने भी बोला है कि 2018 में कि ये सारी चीज़ें अब नहीं होनी चाहिए, इंडिया को अब इसकी ज़रूरत नहीं है। क्लियर है, ये वाली चीज़ आपको समझ में आ गई। देन जो ये वाला आर्टिकल है ये बेसिकली एक शॉर्ट आर्टिकल है, मैं आपको बता देता हूं, हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन राइजिंग अगेन आया है, छोटा सा है तो मैंने सोचा आपको दो मिनट में कवर अप हो जाएगा।
हम देख रहे हैं कि अभी रिसेंट टाइम में कोविड नाइन्टीन के केसेस वापस बढ़ने लग गए हैं। यहाँ पे बात हो रही है वर्ल्ड की, इंडिया की नहीं हो रही, ठीक है, ओवरऑल वर्ल्ड की हो रही है। एक समय ऐसा था जब केसेस बहुत कम हो गए थे, पहले 9 लाख मिल रहे थे, फिर एक जून में कुछ ऐसा आया था, जून के दौरान हमें कुछ ऐसा देखने को मिला था जून 21 के आसपास कि सिर्फ 3 लाख केसेस हमें पूरे देश में मिले थे, ठीक है, वो सबसे कम थे। फिर उसके बाद में हम वापस देख रहे हैं तो उसके जून 21 के बाद से हम वापस देख रहे हैं तो केसेस जो केसेस का जो फॉल डाउन हुआ था वो वापस ऊपर बढ़ने लग गया है। तो अभी के टाइम पे आप देख रहे हैं तो वापस केसेस बढ़ने लग गए हैं। इंडोनेशिया जैसी कंट्री में 56,000 केसेस पर डे आ रहे हैं और इंडोनेशिया में 56,000 केसेस आना बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि बहुत छोटी कंट्री है और उनके पॉपुलेशन साइज अगर आप देखोगे तो, ठीक है, तो बहुत सारी कंट्रीज में कहीं लॉकडाउन, पार्शियल लॉकडाउन और कहीं चीज़ें खुली भी है तो केसेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। लेकिन इसमें हमें ये देखने को है कि यहाँ पे जो है यूके का एक एग्जाम्पल है कि यूके ने बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अपनी वैक्सीन्स पे वैक्सीनेशन कर लिया है, बहुत ज़्यादा अपनी एडल्ट पॉपुलेशन को लगभग लगभग 80% के आसपास हम देखते हैं, 85% के आसपास फर्स्ट डोज लग चुका है यूके के एडल्ट्स को और 60-65% के आसपास हम देखते हैं तो सेकेंड डोज भी लग चुका है उनके एडल्ट पॉपुलेशन को, ठीक है। तो वहाँ पे अगर हमने सफिशिएंट अमाउंट ऑफ वैक्सीनेशन देखा है तो वहाँ पे केसेस तो आते हैं लेकिन हॉस्पिटलाइजेशन और डेथ बहुत कम है। वहीं हम यूएसए को देखें तो यूएसए ने भी बहुत ज़्यादा कवर किया है इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन। ये देखें तो उन्होंने कुछ 50% के आसपास में अपनी पॉपुलेशन को फर्स्ट डोज ऑफ वैक्सीन दी है एंड 40-30% के आसपास सेकेंड डोज दिया है, ठीक है। तो वहां पे भी हमें देखने को मिल रहा है कि केसेस वहां पे आ रहे हैं या केसेस उनको ज्यादा मिल रहे हैं जिनको वैक्सीन्स नहीं लगी है, उन स्टेट्स में ज्यादा केसेस आ रहे हैं जिनको वैक्सीन्स नहीं तक पहुंच पाई है, ठीक है। बाकी अभी इसका जो रीजन है वो सब डेल्टा वेरिएंट बताया जा रहा है कि जो डेल्टा वेरिएंट है उसके कारण केसेस बढ़ रहे हैं। केसेस यूके, यूएसए यहाँ पे भी बढ़ रहे हैं ऑल्दो वैक्सीन्स लगने के बाद में, लेकिन डेथ वाला प्रपोर्शन थोड़ा कम है। तो अब ये तो आगे आने वाला टाइम ही बताएगा। आप लोगों को भी, इंडिया को भी मतलब सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह फॉलो करनी होगी इवन वैक्सीन्स लगने के बाद में। आज के एडिटोरियल एनालिसिस में बस इतना ही था, यही सारी चीज़ें हमें डिस्कस करनी थी। ये तीन, ये चारों एडिटोरियल जो इंपॉर्टेंट थे, जो चारों एडिटोरियल से हमने उन सभी को डिस्कस किया। फर्स्ट वाला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, बाकी सारी चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज का एडिटोरियल थोड़ा सा लेट हो गया था, ऑल्दो कम्युनिटी पोस्ट में मेंशन कर दिया गया था। बहुत जल्दी ही मैं आप लोगों के सारे कमेंट्स का आंसर देने वाला हूँ वीडियो के माध्यम से। आपने जितने भी पुराने वीडियोस के भी मैं कमेंट्स निकाल रहा हूँ, ऐसी बात नहीं है नए वाले, पुराने वीडियोस के भी कमेंट्स निकाल रहा हूँ। कुछ अच्छे कमेंट्स भी हैं जिसमें अच्छी बात है वो भी हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। तो लगभग लगभग आपके सारे कमेंट्स की मैं कोशिश करूँगा कि मैं जल्द से जल्द उनका आंसर दे पाऊँ वीडियो के फॉर्मेट में। तो मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।